नमस्ते मुद्य जी नमस्ते अफका आपने समय दिया हमें इतने व्यस्त टाइम पर बहुत शुक्रिया है यह नाए कि तो दर्शकों की संख्या भाती भाती है तुझ सभी दर्शकों को नमन नमस्ते जी अब लगबग आखरी दौर आ गया है चुनाव का क्या जो आपने लक् सब्सक्राइब हो रहा है क्योंकि विपक्ष तो कड्मिंज रहें कि यह था नहीं हो रहा है वह कह रहे हैं कि 220-240 होगा कि आखरी दौर शब्द प्रयों कि आपने कि मुझे उसमें कि बहुत सी चीजें नजार आ लिए कि एक हमारा एक नया दौर शुरू होगा उसका उसके अंदर संकेत है दूसरा जो लोग बड़े सपने देख करके बड़े वादे कर रहे थे उनके लिए भी आखरी दौर है तो चुनाव का अखरी दौर ऐसा है इतना नहीं उनकी स्थित्यों का भी आखरी दौर है प्रधान मंत्री जी आरक्षन इतना बड़ा मुद्दा इस बार कैसे बन गया आप तो माइक्रो चेप्स और मैनिफैक्ट्रिंग इस पर बात होई थी लेकिन आपको बार-बार आरक्षन पर बात करते हैं क्यों देखना पड़ रहा है मुझे नहीं करना पड़ रहा है मैं जे सचेत कर रहा है मेरे SC, ST, OBC और अति पिछरे भाई बेहनों को क्योंकि इनको अंधेरे में रख करके ये लोग लूट चला रहे हैं और चुनाव एक ऐसा समय है कि जो सबसे बड़ा संकट आ रहा है उससे देशवाच्चों को मुझे जागरूत करना चाहिए और इसलिए मैं आगरह पुर्वक जनता जनादन को समझा रहा हूँ क्योंकि ये दो चीज़े हो रही है एक भारत के सम्विधान की मुल भावना का हनन हो रहा है सम्विधान की मर्यादाओं को तार तार कर दिया जा रहा है और वो भी अपनी वोट बेंक की राजनीती के लिए अब मुझे याद है मैंने हाउस में कभी कॉंग्रेस के नेताओं को सुना तो ये कहते थे हैं कि पी एस यू का प्राइबिटाइशन कर रहे हैं आप तो आप आरक्षन मिटा देना चाहते हैं अब रियालिटी तो है नहीं गबाजी कर रहे हैं लेकिन मेरे सामने आया कि जो लोग इतने बड़े दलीतों के हितेशी अपने आपको कहते हैं आदिवाशियों के हितेशी कहते हैं बे हकीकत में उनके घोर दुश्मन हैं इन्होंने रातो रात एजुकेशनल इंस्टुशन को माइनोरिटी इंस्टुशन बना दिया माइनोरिटी इंस्टुशन बना दिया तो उन्होंने आरक्षन उसमें खत्म कर दिया अब उनके अधिकार शित्र में नहीं था वैसा एक नियम बदल दिया उन्होंने और युनिवर्सिटी तक को माइनुरिटरी स्टेटर्ट दे दिया अब दिल्ली में ही जाम्या मिलिया जो उन्होंने माइरोर्टी बढ़ाते उसमें सारे आरख्षान खतम हो गए एडिमिशन में भी नहीं नौकरी में भी नहीं और बाद में तो चीज़े उभर करके आई कि करीब करीब दस हजार ऐसी इंस्टिटूशन्स हैं जिसको इस प्रकार से आरख्षन के जो एस्सी एस्टी ओबीसी का अधिकार था वह पिछले दरवाजे से उसको चीन लिया गया है संविधान की पिट में छोड़ा भाकर दिया है बाबा साब अंबेड करने जिस सपने से यह व्यवस्था खड़ी की थी उसको इन्होंने वोट बेंक के लिए गिर भी रख दिया है तो यह यह चिंताजनक बाते मेरे सामने जब आई तब मुझे लगा कि मेरा दाई तो बनता है कि मैं देश को अवगव इतने में इनका मैनिफेस्टों आया इस मैनिफेस्टों ने और चौका दिया और इसलिए मैने पहला मैनिफेस्टों पर देखते ही मेरा पहला कॉमेंट था कि यह मैनिफेस्टों पर मुस्लिम लिख की छबी है तो दो-तिन दिन तो उनको लगा कि इसका जवाब देने की दिरूत नहीं है अपने आपकी बात खत्रों हो जाएगी जब उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया तो फिर मैं एक एक चीज खोलने लगा जैसे इस देश में वो यह कहें कि हम खेल कुद में भी माइनोरिटि के लिए कोट अफिर फिक्स करेंगे आज पंजाब के मेरे बच्चे जो खेल जगत के अंदर बहुत अच्छा कर रहे हैं बंगाल के मेरे नवजवान फुटबाल में बहुत अच्छा कर रहे हैं उत्तरप्देश के हमारे नवजवान जो एथलेट्स पर कभी अच्छा कर रहे हैं कि अब वो अपनी जवानी उसमें खपा देते दस बारा साल की उमर से लेकर करके पच्छा हुच रहे था कि लोग इतना तप करते हैं जी तपते हैं सरी को तपाते हैं खिलाडी ऐसा नहीं बनता है जी और सुबह रात को निन नहीं आती सुबह चार मैनोरिटी के लिए कोटा होगा तो मेहनत करने वाला मेरा नवजवान जाएगा कहां जी उनका क्या होगा दूसरा उन्होंने कहा कि देश में अब जो टेंडर होंगे उस टेंडर में भी बे कि माइनोरिटी के लिए आरक्षन करेंगे मतलब यह हुआ कि आज मान लीजे कोई कही पर बहुत बड़ा महत्वपण ब्रीज बन रहा है उस ब्रीज बहें कौन ब्रीज बनाएगा तो जिसके पास ट्रेक रCre witnessing के समसाधन है जिक के स्काबलनाकि पूर्फॉरण कर सकता है ताँ सारे दुमिशन पूर्छा ऒशाती निकलता है उसको देंटर यह कहते हैं यह भर मुफे बताएगे आगर इस यह प्रकार से सिर्फ धर्म के आधार पर कोटा दे जेंगे वो ब्रिज बनेगा लोग मारे जाएंगे तो कौन जिम्मेवार होगा क्या बोट बेंक के लिए आप आने वाली पीडियों को भी तबाह करना चाहते हैं तो यह ऐसे विशे थे जो कॉंग्रेस ने अपनी बोट बेंक के खातीर अधिकार के लिए लड़ों मेरे अधिवासी भाई भैएंगे एधिकार के लिए लड़ों और इसले मैं लड़ाय लड रहा हूं